नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Vidyarthi 2.0 पर। तो इस वीडियो में हम लोग bihar ssc यानी bssc का मॉडल प्रैक्टिस सेट वन को लेकर आ चुके हैं। ये जो है model practice set Kiran publication से लिया गया है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो पर पहली बार है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए हम लोग बिना देरी के हुए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसको जूम कर ले थोड़ा। कह रहा है कि पहला क्वेश्चन 1907 में जो है कांग्रेस के नेतृत्व में कौन से सत्र में चरमपंथियों और नरमपंथियों का जो है विभाजन किया गया? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option A the right answer यानी सूरत में। चलिए अब नेक्स्ट आगे क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि भारतीय संविधान के जो है कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है? आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option D the right answer यानी अनुच्छेद बहत्तर के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि किस राज्य जो है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की प्रसिद्ध प-, पश्मीन को जो है पश्मीना को जीआई टैग के साथ भौगोलिक मान्यता प्राप्त हुई है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा friends option D the right answer यानी जम्मू और कश्मीर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन चार नंबर कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जो है बिहार के पहला महिला उप मुख्यमंत्री बने? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा option A the right answer यानी रेणु देवी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 का जो है कानूनी रूप से लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत ग्रामीण आबादी के जो है खाली स्थान तक हिस्से को जो है सब्सिडी वाले खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकार देता है। तो कितने प्रतिशत फ्रेंड्स? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option A the right answer यानी सेवेंटी फाइव परसेंट। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन की ओर देखते हैं। छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस भारतीय राज्य के पास तो है ताप ऊर्जा में सर्वाधिक शक्ति उत्पादन क्षमता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option C the right answer यानी महाराष्ट्र के जो है तापीय ऊर्जा संयंत्र के बाद सर्वाधिक ऊर्जा उत्पादन करने की क्या है शक्ति है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन, आगे क्वेश्चन सात नंबर कर रहा है कि भारत के लिए जो है मुक्ति तक का संभव नहीं है। भारत के लिए मुक्ति तब तक संभव नहीं है जब तक कि आप अपने को इन अलंकरणों से मुक्त न कर ले और इन्हें भारत के अपने हवमतों की भलाई में न लगा दे। यह पंक्ति जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के शिलान्यास समारोह के दौरान जो है किसने कही थी? आपका सही उत्तर है friends option B the right answer यानी महात्मा गांधी। चलिए नेक्स्ट आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि विभिन्न प्रकार के जो है हिंदू विवाहों में जो है उस विवाह को क्या कहते हैं जिसमें एक युवती और उसका प्रेमी अपनी इच्छा से विवाह करते हैं? आपका राइट आंसर हो जाए friends option B the right answer यानी गंधर्व विवाह कहते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कालानुक्रम के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सी घटना जो है सबसे पहले आएगी? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए यानी सिकंदर की मौत। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन दस नंबर कह रहा, कह रहा है कि भारत में जो है जोन बिल मेला एक ऐसा मेला है जहां वस्तु विनिमय प्रणाली का उपयोग अभी तक किया जाता है। यह मेला भारत के जो है कौन से राज्य में होता है? आपका सही उत्तर हो जाए friends option C the right answer यानी असम में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बंगाल की जो है दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को हस्तांतरित हुई थी। बंगाल की दीवानी जो है किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी को हस्तांतरित हुई थी? ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाए फ्रेंड्स ऑप्शन सी यानी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि भारत में पहली रेलगाड़ी का संचालन जो है किसके बीच हुआ था? भारत में पहली रेलगाड़ी का संचालन जो है किसके बीच हुआ था फ्रेंड्स? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स बम्बई और थाने के बीच में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि बाल गंगाधर तिलक को जो है, बाल गंगाधर तिलक को वैलेंटाइन चिरोल द्वारा जो है खाली स्थान के रूप में वर्णित किया गया था। ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option B the right answer यानी भारतीय अशांति के जनक के रूप में इनको वर्णित किया गया था। किनको? तो बाल गंगाधर तिलक को। ठीक है, I hope आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि द इनसाइडर नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? द इनसाइडर नामक जो है पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है फ्रेंड्स? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option number D the right answer यानी P V Narasimha Rao the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन कर आएगी अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस जो है 2023 का विषय क्या है? अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस 2023 का अंतर्राष्ट्रीय विषय क्या है फ्रेंड्स? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option A the right answer यानी सभ्य कार्य और सामाजिक सुरक्षा सभी के लिए व्यवहार में गरिमा लाना। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। कह रहा है कि भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में जो है किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष यानी the year of the great divides के नाम से जाना जाता है? आपका सही उत्तर हो जाए friends option A the right answer है उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। चलिए हम नेक्स्ट आगे क्वेश्चन देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि इंटरपोल का मुख्यालय खाली स्थान में है। आपका सही उत्तर हो जाए friends option number B the right answer यानी फ्रांस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक ने जो है रेपो रेट को जो है कितने प्रतिशत पर बनाए रखा है? भारतीय रिजर्व बैंक जो है रेपो रेट को जो है कितने प्रतिशत पर बनाए रखा है? ठीक है, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा option B the right answer यानी सिक्स पॉइंट फाइव जीरो प्रतिशत पर बनाए रखा है। ठीक है, चलते हम नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नौ नंबर कर रहा है कि किस प्रकार की मिट्टी में जो है पानी की अधिकतम मात्रा बनी रहती है? तो आपका सही उत्तर हो जाए friends option D the right answer यानी चिकनी मिट्टी में। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बीस नंबर कर रहा है कि 1955 में जो है 1955 से पूर्व निम्नलिखित में से किस बैंक जो है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था? ठीक है, तो आपका सही उत्तर क्या हो जाए friends option D the right answer यानी भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई को जो है पहले जो 1955 से पहले इनको इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन ट्वेंटी वन नंबर।
कह रहा है कि हम्पी का जो है विरूपाक्ष मंदिर जो है किससे समर्पित है, किसे समर्पित है, ठीक है। आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option number B the right answer, यानी भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि वर्ष 2023 के शांति नोबेल पुरस्कार से जो है किसे सम्मानित किया गया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा friends option B the right answer, यानी नरगिस मोहम्मदी को सम्मानित किया गया है। आप लोग याद रखिएगा वर्ष 2023 के जो है शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो नरगिस मोहम्मदी को, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे तेईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा जो है सिंधु घाटी सभ्यता का जो है नगर पतन शहर नहीं था, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option B the right answer नहीं राखीगढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का दूसरा उच्च संवैधानिक पद कौन सा है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा friends, option A the right answer नहीं उपराष्ट्रपति, ठीक है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 25 नंबर कर रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो है किसके लिए मानव रहित उड़ान परीक्षण शुरू करता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर जो है उड़ान करने की योजना बना रहा है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option B the right answer Gaganyaan mission, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ऐरावतेश्वर मंदिर जो है भारत के किस राज्य में स्थित है, आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option A the right answer यानी तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 27 नंबर कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो है निम्नलिखित में से कौन सा शहर अस्तित्व में था, ठीक है। तो कौन सा शहर अस्तित्व में था फ्रेंड्स, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, भारत में कौन सी नदी में जो है रिवर डॉल्फिन पाई जाती है, किस नदी में रिवर डॉल्फिन पाई जाती है फ्रेंड्स, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A the right answer यानी घाघरा नदी में। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन की ओर देखते हैं। वन ट्वेंटी नाइन नंबर कह रहा है कि मानव जनसंख्या का वह अध्ययन है जो है मानव जनसंख्या का वह अध्ययन है जिसमें जो है उनके आकार, संरचना और स्थान क्षेत्र में वितरण और प्रक्रिया जो है जिसके माध्यम से जो है आबादी में परिवर्तन होता है को कहा जाता है। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, तो आपका सही उत्तर हो जाए option number B the right answer यानी जनसांख्यिकी यानी डेमोग्राफी कहा जाता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे थर्टी नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है लोक नृत्य और संबंधित राज्य का युग में जो है गलत सुमिलित है, आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option number C the right answer. Ghumar जो है, घूमर जो है बिहार से क्या है लोक नृत्य सम्मिलित नहीं है। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है नेपाल हिमालय से निकलती है, निम्नलिखित में से कौन सी जो नदी है नेपाल हिमालय से निकलती है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option number D the right answer यानी घाघरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में न्यायालय को जो है कितने विभिन्न स्तर हैं, भारत में न्यायालय के जो है कितने विभिन्न स्तर है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा friends option D the right answer यानी तीन स्तरीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कराएगी नाट्यशास्त्र जो कि निकटीय कला के विषय में एक प्रसिद्ध ग्रंथ है, किसने लिखा था? आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option number C the right answer, यानी नाट्यशास्त्र के रचयिता भरत मुनि है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की ओर। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आप लोग को वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है। कह रहा है कि उस्ताद जाकिर हुसैन एक प्रसिद्ध भारतीय खाली स्थान वादक हैं। तो उस्ताद जो है जाकिर हुसैन जो है एक प्रसिद्ध तबला वादक हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पैंतीस नंबर खाली स्थान के आधार पर जो है खाली स्थान के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण में से एक संयुक्त क्षेत्र उद्योग है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option D the right answer है स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के वर्गीकरण में एक संयुक्त क्षेत्र उद्योग है, ठीक ना। चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर कर रहा है फ्रेंड्स कि 2011 की जनगणना के अनुसार जो है निम्नलिखित में से कौन सा मेट्रो शहर भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला था? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा friends option number D the right answer यानी मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मात्रा के संदर्भ में जो है मात्रा के संदर्भ में विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, ठीक है। विश्व की सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है फ्रेंड्स? तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा option number D the right answer यानी बैकाल झील, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन थर्टी एट नंबर कह रहा है कि टीपू सुल्तान की मृत्यु जो है किस वर्ष अपनी राजधानी सेरिंगपट्टनम की रक्षा करते हुए हुई थी, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन है इधर राइट आंसर है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि डब्ल्यू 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 बहुत बढ़िया क्वेश्चन आया है, कह रहा है कि डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends option number D the right answer है टिम बर्नर्स ली ने, टिम बर्नर्स ली ने किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन फोर्टी नंबर कह रहा है कि अजीत कुमार डोभाल जो है पांचवें और भारत के प्रधानमंत्री के वर्तमान में खाली स्थान है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option number C the right answer है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के जो है कौन से राज्य में कोयले का सर्वाधिक भंडार है? कोयला का सर्वाधिक भंडार किस स्टेट में है फ्रेंड्स? तो आप लोग को पता ही होगा वह है झारखंड राज्य में, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन की ओर। अब आगे क्वेश्चन कर रहा है बयालीस नंबर, इकतालीस और बयालीस नंबर यहाँ से, ठीक है। हम देखते हैं यहाँ से बयालीस नंबर कर रहा है कि पद्मा सुब्रमण्यम को जो है किस शास्त्रीय लोक नृत्य के लिए जाना जाता है? तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी यानी कथक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एनफील्ड राइफल लाने के लिए जो है, देखिए हिस्ट्री का क्वेश्चन है, कह रहा है कि एनफील्ड राइफल लाने के लिए कौन उत्तरदायी है जिसमें चर्बी वाले कारतूसों का उपयोग होता था? तो अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का जो है तत्कालीन कारण बना था। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर B the right answer यानी हेनरी हार्डिंग। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 44 नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताओं में से एक है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option D the right answer यानी संघवाद, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 45 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि खाली स्थान की स्थापना जो है अठारह में दावो पांडुरंग और उनके भाई आत्म पांडुरंग द्वारा की गई थी, जब केशव चंद्र सेन ने लोगों को एक ईश्वर में विश्वास करने और केवल एक ईश्वर की पूजा करने के उद्देश्य से महाराष्ट्र का दौरा किया था। आपका सही उत्तर हो जाए friends option A the right answer प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर कह रहा है कि सौरमंडल के किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना जाता है? आप लोग को पता ही होगा किस ग्रह को माना जाता है फ्रेंड्स, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, आपका राइट आंसर है option number D the right answer यानी शुक्र ग्रह को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 47 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस चोल शासक ने जो है तंजावुर में जो है निशुंभासिनी देवी देवी मंदिर का जो है निर्माण करवाया था, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी विजयालय ने, ठीक है। विजयालय के शासक ने जो है निशुभासिनी देवी मंदिर का जो है निर्माण करवाया था, ठीक ना। चलते हैं हम नेक्स्ट आगे क्वेश्चन, आगे क्वेश्चन कर रहे हैं 48 नंबर, ठीक है। कह रहा है कि महात्मा गांधी की आत्मकथा का नाम क्या है? देखिए my experiment with the truth यानी सत्य के प्रयोग द राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है 49 नंबर, निम्नलिखित में से कह रहा है कि निम्नलिखित में से महिला शतरंज विश्व रैपिड चैंपियन बनाने वाली पहली भारतीय ग्रैंड मास्टर जो है कौन है? तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, 49 is the right answer हो जाएगा ऑप्शन बी यानी Koneru Humpy the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 50 नंबर कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय रेत कला उत्सव आमतौर पर जो है खाली स्थान में आयोजित किया जाता है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option D the right answer यानी ओडिशा में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं सामान्य विज्ञान एवं गणित की ओर, ठीक है। तो हम लोग जीके जीएस करेंगे यानी सामान्य विज्ञान विज्ञान को ही इसमें देखने वाले हैं, ठीक ना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए कह रहे कि अठारह सौ सत्तावन में जो है सबसे पहले प्रयोगात्मक रूप से किसने प्रदर्शित किया था कि शर्करा से जो है अल्कोहल बनाने के लिए ईस्ट उत्तरदायी है और सामान्य हवा में पाए जाने वाले दूषक सूक्ष्म जीव किण्वन के खट्टेपन का जो है कारण बन सकते हैं, ठीक है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा friends option B the right answer यानी Louis Pasteur is the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पादप जगत के किस संघ में जो है सहन सहन सहनवाही संवाहिनी संवाहिनी जो है संवाहिनी पत्ते जिसे एक फ्रॉड के रूप में जाना जाता है, जड़े और कभी-कभी वास्तविक तना और पेड़ के फन के रूप पूरे तने पाए जाते हैं। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option number B the right answer है, उसको हम लोग टेरिडोफाइटा कहते हैं, ठीक ना। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 53 नंबर, देखिए कह रहा है कि किसने यह अवलोकन किया कि जो है गैर अभिक्रियाशील गैसों के मिश्रण में कुल गैस दाब जो है अलग-अलग गैसों के जो है आंशिक दाबों के प्रयोग के जो है बराबर होता है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option number B the right answer यानी जॉन डाल्टन ने। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन कि देखते हैं फ्रेंड्स 54 नंबर कह रहा है कि कौन सा जो है, कौन सा चक्र पानी की गति को दर्शाता है, ठीक ना। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा friends, option number D, D the right answer यानी जल विज्ञान चक्र, ठीक ना। अब चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 55 नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक यौगिक मैग्नीशियम, सल्फर और ऑक्सीजन से बना होता है और आमतौर पर मांसपेशियों का आराम देने, कंधे दर्द और दर्द, खोपड़ी को दर्द को दूर करने के लिए डिस्टोर्ट बॉथ में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option A the right answer यानी सेंधा नमक, ठीक ना। चलते हैं नेक्स्ट आगे क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस तत्व का जो है आयन सबसे बड़ा होता है। आपका राइट आंसर हो जाएगा friends option C the right answer यानी एन ए, ठीक ना, सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सी ओ टू के 10 मोल्स का द्रव्यमान कितना होता है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option B the right answer यानी 440 ग्राम। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन कह रहा है कि सार्वभौमिक गुरुत्वीय नियतांक यानी कैपिटल जी के मान की खोज जो है किसने किया है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा friends, option A the right answer यानी हेनरी कैवेंडिश ने किया है, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा कैपिटल जी के मान की खोज किसने किया, तो हेनरी कैवेंडिश ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 59 नंबर कह रहा है कि किस मिश्र धातु की एक धातु यदि मरकरी है तो वह धातु कहलाएगी, ठीक है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा friends, option B the right answer यानी अलगम कहलाएगी, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट आगे क्वेश्चन 60 नंबर और लास्ट क्वेश्चन यही हम लोग करने वाले हैं। कह रहा है कि मानव में नर युग्म निम्नलिखित में से कौन सा गुणसूत्र का वाहक होता है, ठीक है। नर युग्म में कौन सा गुणसूत्र वाहक होता है, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी द राइट या तो एक्स या वाई गुणसूत्र, ठीक है। आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए पार्ट में। देखें, जय हिंद जय भारत।